सम्मानित शिक्षक बंधुओं, नमस्कार। It is the off topic content on my channel because I am using this channel to teach geography and English basically to the student of class six to twelfth. जब से शिक्षा विभाग बिहार पटना के दीक्षा प्लेटफॉर्म पर दो शिक्षक प्रशिक्षण ई कोर्स के अंतर्गत बी आर बुनियादी साक्षरता सीखने के सिद्धांतों की समझ एवं बी आर मुद्रा शिक्षण की समझ को लॉन्च किया गया है और शिक्षकों को अनिवार्य रूप से यह प्रशिक्षण दीक्षा ऐप आदि के माध्यम से करने को कहा गया है, तब से बहुत शिक्षकों में इस प्रशिक्षण को पूरा करने के लिए ऐप डाउनलोड करने से लेकर अपने को ऐप पर रजिस्टर करने तथा कोर्स आरंभ करने से पूर्व के प्रक्रिया को करने में आ रही डिफ़िकल्टीज एवं कन्फ्यूज़न को दूर करने के को ध्यान में रखकर यह देर से ही सही यह वीडियो आपके सेवार्थ समर्पित है। तो चलें देखते हैं कि ऐप कैसे डाउनलोड कर अपने को रजिस्टर करते हैं तथा किस तरह कोर्स को पूरा करते हैं। सबसे पहले अपने स्मार्टफोन के प्ले स्टोर के प्ले स्टोर आइकन को क्लिक करें। यदि आपके फ़ोन में पहले से प्ले स्टोर ऐप मौजूद नहीं है तो इसे इंस्टॉल कर लें। फिर प्ले स्टोर के सर्च बार में जाएं और दीक्षा टाइप करें। दीक्षा टाइप करने के बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, जिसमें DIKSHA platform for school education को क्लिक करें। उसके बाद आप इस ऐप को डाउनलोड कर लें। इसमें थोड़ा समय लग सकता है नेटवर्क के हिसाब से। जैसे ही ये डाउनलोड हो जाता है तो आप इसको ओपन करें। यहाँ आप ओपन होने के बाद ऐप के भाषा को चुनें, इंग्लिश हम हमने चुना है, और उसके बाद कंटिन्यू करें। उसके बाद हेड टीचर एंड ऑफिशियल को ही क्लिक करें। आपके सामने एक नया पेज, लॉगिन पेज खुलेगा। इसमें रजिस्टर को क्लिक करें। अब आप रजिस्टर पर पेज पर आ गए हैं। इसमें सबसे पहले आप अपने जन्मतिथि के वर्ष को क्लिक करें। और फिर आप अपना नाम डालें और जो मोबाइल नंबर आप रजिस्टर करना चाहते हैं उस नंबर को इसमें टाइप करें और एक पासवर्ड, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड चुनें जिसमें एक कैपिटल लेटर, अंग्रेजी का एक कैपिटल लेटर दें, उसके बाद चार अंक या चार शब्द दें, फिर कोई special character at the rate of या अंडरस्कोर या डॉट दें, फिर कोई चार शब्द या चार अंक टाइप करके आगे बढ़ें। उसके बाद आपके नीचे टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स बना होगा, उस बॉक्स पर क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको रजिस्टर ऑप्शन मिलेगा, उसको क्लिक करें और आप आगे ओटीपी वाले पेज पर आ गए। आपके दिए गए नंबर पर ओटीपी मिलेगा, उस ओटीपी को इसमें डालें और फिर से लॉगिन पेज पर आप पहुंच चुके हैं। इस लॉगिन पेज में अपना वही मोबाइल नंबर डालें और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है उस पासवर्ड को डालें। जो पासवर्ड आप पहले क्रिएट किए थे उसको निश्चित रूप से कहीं लिख लें ताकि आपको उस पासवर्ड की आवश्यकता बार-बार पड़ेगी, वह आप न भूलें। उसको अभी फिर उस पासवर्ड को डालते हुए आप लॉगिन करें। पर आप हेड टीचर एंड ऑफिशियल को ही क्लिक करें, आप नए पेज पर आ जाएंगे, बुक खुलता हुआ नजर आएगा और उसके बाद आप पहुंच गए एडिट प्रोफाइल पेज पर। इसमें आप जो है अपने स्टेट का नाम दर्ज करें, यदि आप बिहार से हैं तो स्टेट बिहार को दर्ज करें। उसके बाद सब टाइटल में आप जब जाएंगे तो आप जिस कैडर के टीचर हैं वो ऑप्शन, वैसा ऑप्शन मिलेगा, उस ऑप्शन को क्लिक करें, सब टाइटल दर्ज हो जाएगा। उसके बाद आप अपने डिस्ट्रिक्ट को दर्ज करें, फिर ब्लॉक को दर्ज करें, फिर क्लस्टर या सीआरसी का नाम दर्ज करें, सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे। और अंत में आप अपने स्कूल का नाम आपको जो ऑप्शन मिल रहा है उसमें से दर्ज करें। आगे आप अगले पेज पर पहुंच गए हैं जिसमें कोर्सेज है, कोर्सेज को क्लिक करें और कोर्सेज वाले पेज पर आप आ चुके हैं जिसमें बी आर निश्चित रूप से आप देख लें, बी आर बुनियादी साक्षरता सीखने के सिद्धांतों की समझ वाले पेज पर पहुंच चुके हैं। आप यहां कोर्स ज्वाइन करें। तरह इस मॉड्यूल में दिए गए सभी कोर्सों को बारी-बारी से करें और अंत में आप रेटिंग कर दें और फिर टॉप लेफ्ट कॉर्नर में दिए गए एरो मार्क्स को दबाकर आप पीछे जाएं या एग्जिट करें। यहाँ जब आप कोर्स इंडेक्स वाले पेज पर पहुँचते हैं तो जो कोर्स आप कर चुके हो, चुके होंगे वह ग्रीन हो चुका होता है और उसके बाद आप जो है नए कोर्स को ज्वाइन करें और आगे बढ़ें। बंधुओं, आगे भी आपके ज़रूरतों के हिसाब से ऑफ द टॉपिक वीडियो डालता रहूँगा। मेरे इस चैनल को इस हेतु और अपने बच्चों के वर्ग का सोशल साइंस एवं इंग्लिश से संबंधित वीडियो प्राप्त करने के लिए मेरे इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर मुझे अनुग्रहित करें। जय हिंद।